हेलो एवरीवन, ढेर सारे प्यार मोहब्बत के साथ स्वागत करते हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Pyar se Padho में। दोस्तों, इस वीडियो में द्विघातीय समीकरण के कुछ कंसेप्ट और कुछ फॉर्मूले के बारे में जानेंगे। अगर आप class 10th exam देने के लिए जाने वाले हैं तो इस वीडियो को जरूर कंप्लीट देख के जाएँ, ठीक है। ओके, तो सबसे पहले हम द्विघातीय समीकरण का डेफिनेशन जान लेते हैं। द्विघातीय समीकरण का डेफिनेशन होता है यदि ए कोमा बी तथा सी वास्तविक संख्याएँ हो and equal a equal to not zero हो तो a x square plus b x plus c equal to zero के रूप के समीकरण को द्विघातीय समीकरण कहते हैं। ओके, जैसे x square equal to sixteen, x square minus nine zero, तो ये सारे के सारे क्या हुआ, ये शुद्ध द्विघातीय समीकरण है, ठीक है ना। हम अब द्विघातीय समीकरण का मानक रूप यानी कि स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होता है वो जानते हैं। द्विघातीय समीकरण का जो स्टैंडर्ड फॉर्म होता है वो होता है a x square plus b x plus c equal to zero, ये होता है स्टैंडर्ड फॉर्म। ओके, हम जान लेते हैं द्विघातीय समीकरण का फॉर्मूला। द्विघात समीकरण, द्विघात सूत्र, ठीक है। तो इसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है x is equal to minus b plus minus root under b square minus four a c by two a. ये हो गया द्विघात सूत्र, ठीक है ना। क्या हो गया ये द्विघात सूत्र, जहां यहाँ लिखेंगे जहां x जो हुआ, सॉरी a जो हुआ, a ये x square का क्या है, गुणांक है। ओके, क्या है, x square का गुणांक है। ओके, b जो है वो x का, b जो है x का गुणक है तथा c जो है ये c ये क्या है, अचर पद है, ठीक है, अचर पद है यानी कि कांस्टेंट टर्म है। ओके, अगर स्टैंडर्ड फॉर्म यानी कि a x square plus b x plus c equal to zero इसका दो मूल हो, यानी कि यदि यहाँ पे लिखेंगे यदि अल्फा और अल्फा और बीटा समीकरण a x square plus b x plus c equal to zero के मूल हो, मूल हो तो अल्फा और बीटा का क्या फार्मूला होगा, ठीक है ना। तो अल्फा बराबर यहाँ जो मैंने लिखा द्विघात सूत्र, इसी में अगर अल्फा का वैल्यू प्राप्त करना हो तो प्लस वाला लिखेंगे और बीटा का वैल्यू प्राप्त करना हो तो माइनस वाला सूत्र प्रयोग करेंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पे मैं दोनों अलग अलग करके लिख देता हूँ। अल्फा इक्वल टू हो जाएगा माइनस बी plus root under b square minus four a c by two a, ठीक है ना। ये अगर अल्फ़ा का मान निकालना हो, ठीक है ना, तो हम ये वाला फार्मूला का यूज करेंगे। डिफरेंस जो है कुछ भी नहीं है, सिर्फ प्लस और माइनस का डिफरेंस है, ठीक है। अगर बीटा का वैल्यू निकालना हो तो minus b minus root under b square minus four a c by two a, तो इस फार्मूला का यूज करना है। ओके, तो आई थिंक ये दोनों चीज़ समझ गए होंगे आप। अब हम आगे जानते हैं डिस्क्रिमिनेंट के बारे में, यानी कि विभक्तर के बारे में, ठीक है ना। क्या जानेंगे हम? विभक्तर का। यहाँ पे लिखते हैं विभक्तकर, यानी कि discriminant, M I N A N T. तो डिस्क्रिमिनेंट का फॉर्मूला क्या होता है? हम इसे किसी डी से सूचित करते हैं, ठीक है ना। डिस्क्रिमिनेंट को डी से डिनोट करते हैं और डी इक्वल टू फार्मूला होता है, विभक्तर इक्वल टू होता है b square minus four a c. तो ये होता है विभक्तर का फार्मूला, ठीक है ना। इसके कुछ कंडीशन होते हैं। डी का जो वैल्यू आता है तो इससे पता चलता है, हम किसी भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन का जब डी का वैल्यू प्राप्त कर लेते हैं तो उससे हमें पता चल जाता है कि मूल क्या होने वाला है, वास्तविक है या समान है या काल्पनिक होंगे, ऐसा कुछ, ठीक है ना। तो इससे कुछ कंडीशन होते हैं। यदि डी का वैल्यू, यदि डिस्क्रिमिनेंट का वैल्यू जीरो से बड़ा हो या बराबर हो तो मूल जो होंगे वो क्या होंगे, वास्तविक होंगे, ठीक है। मूल वास्तविक होते हैं, मूल क्या होते हैं, वास्तविक होते हैं। ओके, यदि डी का वैल्यू जीरो से बड़ा हो तो मूल वास्तविक, मूल क्या होंगे, वास्तविक और, और असमान होंगे, असमान होते हैं, असमान होते हैं। ओके, अगर डी का वैल्यू इक्वल टू ज़ीरो हो तो मूल जो होंगे वह वास्तविक, वास्तविक और समान होते हैं, समान होते हैं, लेकिन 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 केवल एक मूल ही संभव होता है, केवल एक मूल ही संभव होता है। ओके, यदि d का मान जीरो से छोटा हो तो कोई मूल कोई मूल वास्तविक नहीं होंगे, वास्तविक नहीं होंगे। ओके, अथवा मूल काल्पनिक होंगे, अथवा मूल क्या होंगे, वह काल्पनिक होंगे। ओके, यदि d का वैल्यू जीरो सॉरी परिपूर्ण वर्ग हो, अगर d का वैल्यू क्या हो, परिपूर्ण परिपूर्ण वर्ग हो, ओके, तो मूल परिमेय होगा। ठीक है, तो मूल क्या होंगे, परिमेय, मूल परिमेय होगा। ओके, तो ये सारे सारे डिस्क्रिमिनेंट के कुछ कंडीशन था, ठीक है ना, कि डी का वैल्यू ऐसा कुछ आएगा तो उसके मूल कुछ ऐसे होंगे। ठीक है, हम अब आगे जानते हैं कि अल्फ़ा और बीटा का योग क्या होगा, आई मीन दो इक्वेशन का मूलों का योग क्या होगा, मूलों का गुणनफल क्या होगा। ठीक है ना, यहाँ पे लिखते हैं मूलों का योग, जैसे कि दो मूल है अल्फ़ा प्लस बीटा, तो alpha plus beta equal to क्या हो जाएगा, alpha plus beta equal to हो जाएगा formula minus B by A. ठीक है ना, तो यहाँ पे माइनस बी क्या हो गया, ये हो गया एक्स का गुणक, क्या हो गया, एक्स का गुणक। ओके, और ए जो हो गया वो हो गया एक्स स्क्वायर का, एक्स स्क्वायर का गुणांक, एक्स स्क्वायर का गुणांक। ओके, ये हो गया दो मूलों का योग। ठीक है ना, और मूलों का गुणनफल क्या हो जाएगा, ठीक है ना, यानी कि alpha into beta equal to हो जाएगा C by A, C by A. तो ये हो जाएगा सी क्या हो गया, सी तो हो गया अचर पद, ठीक है ना, ये हो गया अचर पद, और ए तो मालूम ही है, ए क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर का गुणांक। अब जैसे आपको किसी भी इक्वेशन का दो मूल दे रखा हो, ठीक है ना, और आपसे पूछ ले कि आप इक्वेशन बना के दिखाइए, तो फिर क्या फॉर्मूला यूज़ करेंगे। जैसे अल्फ़ा और बीटा का मान दे रखा हो और आपसे बोल दे कि द्विघात समीकरण बना के दिखाइए, या फिर मूलों का योग और मूलों का गुणनफल दे रखा हो, तो फिर पूछ सकता है कि हमें समीकरण बना के दिखाइए। तो वहाँ पे हम क्या फॉर्मूला यूज़ करेंगे, अगर द्विघात समीकरण निकालना हो और अल्फ़ा प्लस बीटा और alpha into beta, alpha into beta दे रखा हो तब तब वहाँ पे हम फॉर्मूला यूज़ करेंगे x square minus alpha plus beta into x plus alpha into beta equal to zero. तो वहाँ पे हम ये फार्मूला यूज़ करेंगे, ठीक है ना। ओके, ये फार्मूला यूज़ करेंगे।
तो इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने दोस्तों के पास ज़रूर शेयर कीजिए। अगर आगे उसका एग्ज़ाम है तो यह वीडियो उसके लिए बहुत ही यूज़फुल हो जाएगा, ठीक है ना। और किसी भी टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, हम कोशिश करेंगे उस टॉपिक पे वीडियो बनाने की। और इस चैनल से जरूर जुड़ जाइए क्योंकि आगे एग्जाम से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है वो सारे के सारे आपको मिलता रहेगा वीडियो, ठीक है ना। तो मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, love you all, thank you so much.